दोस्तों, आज की वीडियो स्पेशली TEENAGERS के लिए कुछ टिप्स, कुछ बातें मैं TEENAGERS के साथ करूँगा जो उनको लाइफ में बहुत मदद करेंगी। सबसे पहली चीज, अच्छे मार्क्स नहीं आ पाते, पढ़ाई में बहुत ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाते, कोई बात नहीं, टेंशन मत लो। आपकी क्रिएटिविटी, आपके एक्सपीरियंसेस, आपका पैशन किसी भी चीज़ के लिए, आपकी मेहनत, आपकी गलतियाँ जिनसे आप सीखोगे वो आपको लाइफ में बहुत आगे ले जाएँगी, पढ़ाई से भी बहुत आगे ले जाएँगी। जितना आप पढ़ाई करके आगे बढ़ते हैं ना, उससे भी बहुत आगे ले जाएँगी। सिर्फ पढ़ाई ही जीवन नहीं चलाती, अपनी तरफ से पढ़ाई करते रहो, मार्क्स नहीं आ पा रहे कोई बात नहीं, और बहुत सारी चीजें हैं जो मिलके आपको सक्सेसफुल बनाएँगी। बस भरोसा रखो, मेहनत करते रहो। दूसरी बात, अपने लुक्स को लेके बहुत कॉन्शियस हो, थोड़े से इनसिक्योर हो, अपनी हाइट को लेके, वेट को लेके, स्किन कलर को लेके, किसी भी एस्पेक्ट को लेके आप थोड़े से कॉन्शियस हो। बिल्कुल चिंता मत करो, जो भी कुछ है वो आपकी आइडेंटिटी है, वो आपको डिफाइन करता है, आपकी पर्सनैलिटी को शेप करता है। और जो आपकी कमियाँ हैं ना, वही आपको खराब लोगों से बचाएँगी, जो लोग आपका इस्तेमाल करना चाहते हैं। कोई बहुत सुंदर दिखता है तो लोग उसका इस्तेमाल करना चाहेंगे, उससे मजे लेना चाहेंगे। आपके पास जेन्युइन लोग आएँगे जो आपके लुक से परे हट के ऊपर उठ के आपको देखेंगे, आपकी क्वालिटीज को देखेंगे, एडमायर करेंगे। तो आपको खुश होना चाहिए कि आपके पास जेन्युइन लोग ज्यादा आएँगे। इनसिक्योर फील मत करो। आपका कोई गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड नहीं है, कोई बात नहीं, आप कोई फेलियर नहीं हो, लूजर नहीं हो। गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड बनाना कोई विक्ट्री नहीं है, ये तो एक पार्ट ऑफ लाइफ है। अगर आपको कोई इंसान पसंद आ रहा है, आप उनसे रिलेशनशिप में आ रहे हो, तो कोई बहुत बड़ा काम नहीं कर रहे, हीरो नहीं बन रहे हो। हर रिलेशनशिप में कुछ अच्छी चीजें होती है तो बुरी चीजें भी होती हैं, इमोशनल टर्बुलेंस भी होता है, डिस्टर्बेंस भी होती है। ये आपका पढ़ाई का टाइम है, रिलेशनशिप में नहीं आए हो, किसी से प्यार नहीं कर बैठे हो, तो पढ़ाई को, अपने करियर को अपना प्यार बनाओ, मेहनत करो, इसको एज एन अपॉर्चुनिटी लो। आपके जो दोस्त है ना, उनके साथ लाइफ को एंजॉय करो, उनके साथ इमोशनल टर्बुलेंस भी नहीं होगी, अच्छे से हंस खेल पाओगे, कैजुअल रहोगे। आपके पास और TEENAGERS की तरह पैसा नहीं है, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ नहीं है, ज्यादा पॉकेट मनी नहीं है, कोई बात नहीं, चिंता मत करो। आपको मनी मैनेजमेंट आएगा, पैसों को कैसे मैनेज करते हैं, पैसों की वैल्यू समझ में आएगी। जिस इंसान को पैसों की वैल्यू छोटी उम्र में समझ में आ जाती है ना, वो पूरी जिंदगी पैसों को अच्छे से मैनेज करता है, पैसा उसके पास टिकता है, पैसे का सही से यूटिलाइजेशन कर पाता है। ये तो आपकी ट्रेनिंग हो रही है। ज्यादा पैसा आ जाएगा, इधर उधर उड़ा दोगे और पैसा जोड़ना, इन्वेस्ट करना नहीं सीखोगे, पैसे की कदर करना नहीं सीखोगे। तो ये भी एक अपॉर्चुनिटी है। कम पैसे में अपने आप को मैनेज करो, अपनी लाइफ को मैनेज करो। लोग आपको ताने मारते होंगे, रिश्तेदार आके सुनाते होंगे, तुमने ये नहीं किया, मेरे बच्चे ने ये कर लिया, तुम ये नहीं कर पा रहे, तुम ये नहीं कर सकते, इस तरीके की बातें बोलेंगे।
तो यार उनको खुश होने दो, उनकी लाइफ में भी खुशी का हक है ना। बेचारों की इतनी घटिया जिंदगी है, कोई खुशी नाम की चीज़ नहीं है। आपसे मज़े लेके आपको नीचा दिखा के खुश हो रहे हैं, उनको खुश होने दो ना। उनकी खुशी को अपनी दुआएं समझ लो, उनकी बातों को एक कान से सुनो दूसरे कान से निकाल दो। बस समझो आप किसी का भला कर रहे हो, किसी को भीख दे रहे हो, किसी को खुशी की भीख दे रहे हो, बस। किसी एग्जाम में फेल हो गए हो, बहुत टेंशन हो रही है, बहुत बुरा लग रहा है, ऐसा लग रहा है लाइफ खत्म हो गई। चिंता मत करो, आज से दस साल बाद ना ये एग्जाम याद भी नहीं रहेगा, इसकी मेमोरीज फेड हो जाएंगी, इसकी कोई रेलेवेंस नहीं रहेगी, तुम लाइफ में आगे बढ़ जाओगे, बहुत कुछ अचीव कर लोगे। एक एग्जाम से आपकी लाइफ डिसाइड नहीं होती, एक फेलियर से लाइफ डिसाइड नहीं होती। ये सिर्फ थोड़े टाइम तक आपकी लाइफ को अफेक्ट करता है, उसके बाद धीरे धीरे सीख के आप अपने आप आगे बढ़ जाते हो। अपने माँ बाप से कोई बड़े होंगे, कोई सीनियर होगा, उनसे पूछना, वो भी लाइफ में कभी फेल हुए होंगे और आज उसकी कोई रेलेवेंस नहीं है। एक फेलियर को इतना बड़ा ट्रीट मत करो। आपका किसी से रिलेशनशिप था, उसने आपको धोखा दे दिया, चीट कर दिया, किसी और के साथ चले गए, तो आपको खुश होना चाहिए, आपके और कीमती साल उन्होंने बर्बाद नहीं करे, आप और ज्यादा उनके चंगुल में नहीं फंसे। जितना लेट उनके साथ रहते उतना दुख भोगते, पढ़ाई में से ध्यान हटता, उतना ही डिप्रेशन होता। आज चले गए, आपकी लाइफ के लिए अच्छा हुआ ऐसा घटिया इंसान चला गया और अच्छे अच्छे लोग आएंगे, सच्चा हमसफर आपको आगे पीछे मिल ही जाएगा। पढ़ाई पे ध्यान लगाओ। आपके पेरेंट्स आपको आपके गोल्स में सपोर्ट नहीं करते, अपने गोल्स अपनी एस्पिरेशंस आप पे थोपते हैं। कोई बात नहीं, ऐसे ही तो स्ट्रांग बनोगे, ऐसे ही तो अपने लिए खड़े रहना सीखोगे। फेस करो पेरेंट्स को, समझाओ कि क्यों आप कोई चीज करना चाहते हो, कि आप वही चीज करोगे। कॉमर्स लेना है तो कॉमर्स ही लेना है, क्यों लेना है? बिजनेस करना है तो क्यों करना है? इंजीनियरिंग करनी है तो क्यों करनी है? आईएएस की तैयारी करनी है तो क्यों करनी है? अपना विजन क्लियर करो, स्ट्रांग रह के पेरेंट्स को फेस करो, यकीन दिलाओ कि उनके पास और कोई ऑप्शन ही नहीं है। ऐसे ही आप लाइफ में स्ट्रांग बनोगे, फर्म बनोगे, आपकी आइडेंटिटी स्ट्रांग बनेगी और आप जो डिसीजन लेने जा रहे हो ना उसको भी वैल्यू करोगे, उसमें अच्छे से मेहनत करोगे, क्योंकि वो लाइन, वो रास्ता आपको मुश्किल से मिलेगी। बहुत लोनली हो, ज्यादा फ्रेंड्स नहीं है, अकेलापन महसूस करते हो, कोई बात नहीं दोस्तों, खराब दोस्त, बिगड़े हुए दोस्त होने से अच्छा है कि आपका कोई दोस्त ही ना हो। ऐसे दोस्त जो आपको गलत लाइन पे ले जाए, आपको बिगाड़े, पढ़ाई से आपका ध्यान भटकाए, लाइफ से ध्यान भटकाए, आपको नशों की ओर ले जाए, उनसे फार फार बेटर है कि आपका कोई दोस्त ही ना हो। फैमिली तो है, पढ़ाई तो है, करियर तो है, उन चीजों पे ध्यान दो। और सबसे बड़ी बात, अपने दोस्त खुद बनो, अपने आप से बातें शेयर करो, अपने आप को इंपॉर्टेंस दो, अपने आप को खुद पैम्पर करो।
इंसान का सबसे बड़ा दोस्त वो खुद होता है। आप कभी भी अपना साथ नहीं छोड़ोगे, लेकिन अपना हाथ पकड़ना ज़रूरी है, अपने आप को समझना, जानना ज़रूरी है। तो दोस्त नहीं है, अकेला फील मत करो, अपने आप को जानो, समझो और लाइफ की ज़रूरी चीज़ों पर ध्यान लगाओ। आपके जो दोस्त नशे करते हैं, ड्रिंक करते हैं, स्मोक करते हैं, अपने आप को बहुत कूल समझते हैं, आपका मजाक उड़ाते होंगे, आपको नीचा दिखाते होंगे, आपको लगता है कि आप आउटडेटेड हो, वो मॉडर्न है। कुछ सालों बाद ना उनकी बॉडी आउटडेटेड हो जाएगी। जब आप जवान होगे ना, हेल्दी होगे, इन लोगों की बॉडी, इनके ऑर्गन्स आउटडेटेड हो जाएंगे और आप यूथफुल होगे, हेल्दी होगे। इनसे कोई कंपटीशन मत करो, हंसो, इनकी हालत पे हंसो। एक बार समझाओ कि ऐसी हरकत मत करो और फिर उसके बाद अपने ऊपर प्राउड फील करो कि छोटी सी उम्र में अपनी बॉडी को खराब नहीं कर रहे, अपने दिमाग को खराब नहीं कर रहे, नशों में नहीं पड़ रहे, एडिक्शंस में नहीं पड़ रहे। बहुत बड़ी अचीवमेंट है ये। अच्छा स्मार्टफोन नहीं है, अच्छे गैजेट्स नहीं है, अच्छे कपड़े नहीं है, इससे आपके अंदर पैसा कमाने की भूख पैदा होगी, कुछ अचीव करने की भूख पैदा होगी। अपने पैसों के दम पे खुद ये चीजें लेके आना। जब अच्छे से कमाओगे ना, मेहनत करके सक्सेसफुल बनोगे, एक तो इन चीजों की वैल्यू करोगे, इनकी कदर होगी और बहुत अच्छा फील होगा। जिनको हराम में फ्री फंड में चीजें मिल जाती है वो इनकी वैल्यू नहीं कर पाते, उनके अंदर हंगर, भूख पैदा नहीं होती, आपके अंदर भूख पैदा होगी और आप कुछ अचीव कर पाओगे। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, लाइफ की हर बुरी चीज में एक बहुत अच्छी चीज छुपी है, हर स्ट्रगल में एक जीत छुपी है, हर परेशानी में आपके फ्यूचर के सुख छुपे हुए हैं। हताश मत हो, निराश मत हो, लाइफ को फेस करो, स्ट्रगल करो और आगे बढ़ो। All the best.